अच्छा हमको सिखार या है हेलो गाईज कैसे हैं आप लोग आज काफी ज़्यादा एक्साटेड है क्योंकि आज हम पूरा घर को डेकोरेट करने वाले हैं दिपावली के लिए और वह भी लाइटिंग से सबसे पेले लाइट से डेकोरेट करेंगे और गाईज लाइट से डेकोरेट करना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है मुझे लगता है आप लोग भी सजावट कर रहे हैं में डेकोरेट करने में पूरा लाइट से अपने घर को गाईज देर ने करते हुए चलिए शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं किस तरह से से लिए तो गई अब हम जा रहे है पुराना घर और ऊधर ही लाइट रखा हुआ है इक बॉक्स में बंद है द सब्सक्रान आपको सब्सक्राइग नेख सब्हस åराarray एथर देख सकते हैं दादी को यहीं अच्छा लगता है मन लगता है दादी को यहीं पुराना गर में देख सकते हैं मेरे दादी है बैठी हुई है तो गाइज अभी चलते हैं और बॉक्स से निकालते हैं लाइट देख सकते हैं यहीं बॉक्स है तो अभी निकालें कौन-कौन सा ल सबसे पहले हम लाइट को चेक करें कौन सा खराब है कौन सा सही है सब को देखना पड़ेगा देख सकते हैं तो यह देख सकते हैं सही है गजने करें तो करें गाइज इस तरह बाइज से करना है इसा अधान से करना है यह जैसा खराब हें। कापे ज़्यादा भाड़ी है तो इसी बंस में हमको जालर को लगाना है और उपर में खरा करना है तो अभी हम सबसे पहले जालर को पहला लेते हैं जितना भी है सब को सही कर लेते हैं सिधा कर रहे हैं देख सकते हैं जाइस तो देख सकते हैं यहां तक जालर लगा दी है और तो जी जो बल्ब देख रहे हैं इसी को सबसे उपर लगाना है ताकि अच्छा लगे इस तरह से इसको टेप से टाइट कर देते हैं ताकि यह खुले रहे हैं अच्छे से तो यह हो गया फेक्स तो गया देख सकते हैं सब कुछ सेट कर दिया है जर देख सकते हैं बंस में सब सेट कर दिया है और अभी इसको ख़ड़ा करें गया जब देख सकते हैं कि हम बंस को खरा करने के लिए नीचे एक बालू से भरा हुआ बोरा से हम दाब दिया हैं ताकि बंस गीरे नहीं उल्टे नहीं और उपर भी पीलर के ज़र से हम बहुन दीएं देख सकते हैं ताकि बंस जम अच्छे तरीके से खरे रहे रहे לפ तो देख सकते हैं काफीदेर के बाद सेट हो गया और इसको हम फैला भी दिया है चारो तरफ देख सकते हैं Veteriner के अच्छे तरीकत से और यहां पर एक बूड्ड लगाएं यहां के मैं और यह जो पॉड़ दिख रहा है इसकोम आगे हम लगा तो इसको भी सेट कर देते हैं तो हो गया यहां पर इस सेट यह नले मार दिंगे हैंए तो क्वाइच यहां पर देख सकते आढ़्जी लगा रहें यहां यहां पर यहां पर Oo एक लगा दिए इस साइड देख सकते हैं इस तरह से और दूसरा लगा देंगे इस साइड दोना साइड चाजा पर लगा दिए दोना साइड और गाइस देख सकते हैं इस साइड गलोबला लगा है और दूसरे खिरकी मुधर भी लगा दिए एक गलोब इस साइड देख सकते हैं देखे गाज दादी यहां पर जम दिया कर रहे है तो सब्सक्रांटा देख सकते हैं और यहां पर निकल रहा है देखे इदर भी निकल गया है м' और फाइनली जो डेक्रेट के थे लाइट देख लीजे आप लोग उपर किस तरह का लाइट जल रहा है और हम आपको आगे से दिखाएंगे अच्छे तरीके से सबस्काइब कि दखें जने आप कि यमराज जी को बाहर किया जाता है और लक्षमी जी को अंदर जाता है इससी वीजे से धियाट का मजा लेजिए और देखें किस तरह से डेकोरेट किये थे हम लोग और देखें कितना चाहत तरीके से जल रहा है आप लोग कुद कमेंट के भी बतायेगा मेरा लाइटिंग डेकोरेशन कैसा लगा वैसे कुछ लाइट अभी और भी रखा हुआ है नहीं लगा पाए कापी ठग गए लेकिन फ और ने बुला के साथ तब तके लिए हैपी दिवाली